Hello, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 28 जनवरी 2021 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करेंट अफेयर्स। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, हाल ही में किस मंत्रालय ने प्रवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति एक राष्ट्रीय प्रवासन सहायता पोर्टल डिजिटल डेटा समाधान लॉन्च किया है? तो हाल ही में जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने प्रवासी श्रमिकों के लिए श्रम शक्ति नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल को लॉन्च करने का काम जनजातीय मंत्रालय के मामलों के मंत्री श्री अर्जुन मुंडा द्वारा किया गया है। इसके साथ ही श्री मुंडा जी ने प्रशिक्षण पुस्तिका श्रम साथी को भी लॉन्च किया है। इस पोर्टल के तहत आदिवासी प्रवासी श्रमिकों का डेटा एकत्रित किया जाएगा तथा श्रमिकों को आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत विभिन्न प्रकार की योजनाओं से जोड़ा जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है, विप्रो समूह किस राज्य सरकार के ज्ञान भागीदार के रूप में कार्य करने के लिए पूरी तरह तैयार है? तो हाल ही में विप्रो संगठन ने मध्य प्रदेश सरकार के ज्ञान भागीदार के रूप में कार्य करने के लिए एक ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते के तहत विप्रो समूह मध्य प्रदेश के भोपाल में एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट सेंटर खोलेगा। इसके अलावा 50 एकड़ जमीन मध्य प्रदेश सरकार ने विप्रो समूह को विश्वविद्यालय खोलने के लिए भी दी है। राज्य भी फाउंडेशन को हर तरीके की संभव मदद प्रदान करेगा। बात की जाए विप्रो समूह की तो वर्तमान में अजीम प्रेमजी विप्रो समूह के प्रमुख। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने यूथ्स के लिए उद्यमी सारथी ऐप लॉन्च किया है? तो हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने युवाओं के लिए उद्यमी सारथी ऐप लॉन्च किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने 24 जनवरी 2021 को राज्य के इकहत्तरवें स्थापना दिवस के अवसर पर यह उद्यमी सारथी ऐप लॉन्च किया है। उद्यमी सारथी ऐप युवाओं को रोजगार व नौकरी से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी उपलब्ध कराएगा। यह ऐप एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत लॉन्च किया गया है।
उत्तर प्रदेश प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को अपना स्थापना दिवस मनाता है और इस वर्ष उत्तर प्रदेश का इकहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया गया, जिसका विषय था आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश के लिए सम्मान, महिला, युवा, किसान सभी का विकास। बात की जाए उत्तर प्रदेश की तो यह 20 करोड़ से अधिक जनसंख्या वाला राज्य है, जिसके वर्तमान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जबकि राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। 24 जनवरी 1950 को बने उत्तर प्रदेश में कुल 75 जिले हैं। चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, भारतीय रेलवे की सबसे लंबी मालगाड़ी का नाम क्या है, जिसने छत्तीसगढ़ में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे एसईसीआर के क्षेत्र में एक नया रिकॉर्ड बनाया है? तो हाल ही में भारतीय रेलवे ने सबसे लंबी मालगाड़ी बासुकी का परिचालन शुरू किया गया है। छत्तीसगढ़ में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे में चलने वाली सबसे लंबी मालगाड़ी, जिसे वासुकी नाग नाम दिया गया है, भिलाई से कोरबा के बीच कुल 224 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। 3.5 किलोमीटर लंबी यह मालगाड़ी दो सौ पंचानवे डिब्बों के साथ पाँच इंजनों के द्वारा खींची जाएगी, जो कि सात घंटे में 224 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। वासुकी नाग से पहले सबसे लंबी मालगाड़ी शेष नाग हुआ करती थी, जो कि चार इंजनों द्वारा खींची जाती थी। इससे पहले एनाकोंडा नाम की सबसे लंबी मालगाड़ी को खींचने का काम तीन इंजनों द्वारा किया जाता था। हाल ही में वासुकी नाग में प्रयुक्त पाँच इंजनों के कार्य करने की तकनीक को विशाखापट्टनम की कंपनी लोटस ने बनाया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने गुड होस्ट में चौबीस दशमलव चार आठ प्रतिशत शेयर दो सौ बत्तीस दशमलव आठ एक करोड़ रुपए में बेचने का समझौता किया है? तो हाल ही में housing development finance corporation limited यानी एचडीएफसी लिमिटेड ने गुड होस्ट में चौबीस दशमलव चार आठ प्रतिशत शेयर दो सौ बत्तीस दशमलव आठ एक करोड़ रुपए में बेचने का समझौता किया है। छात्र आवास सुविधाओं के प्रबंधन से जुड़ी कंपनी गुड होस्ट को एचडीएफसी अपने चौबीस दशमलव चार आठ प्रतिशत शेयर बेचेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के द्वीपों में सेना, वायुसेना तथा भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित बड़े पैमाने पर त्रिकोणीय सेवा संयुक्त अभ्यास का नाम बताइए। तो हाल ही में अंडमान निकोबार द्वीप समूह में AMPHEX-21 नाम का एक त्रिकोणीय सेवा संयुक्त अभ्यास जो कि भारतीय थल सेना, भारतीय वायुसेना तथा भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित किया गया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, किस देश के साथ भारत ने डेजर्ट नाइट अभ्यास का पहला संस्करण आयोजित किया है? तो हाल ही में भारत ने फ्रांस के साथ डेजर्ट नाइट 21 अभ्यास का पहला संस्करण आयोजित किया है। यह डेजर्ट नाइट 21 अभ्यास राजस्थान के जोधपुर में आयोजित हुआ, जिसमें भारतीय वायुसेना तथा फ्रांस की वायुसेना ने भाग लिया। यह अभ्यास और भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि दोनों देशों ने इसमें राफेल विमान का क्षेत्र रक्षण भी शामिल किया था। इस अभ्यास का आयोजन 20 से 24 जनवरी 2021 के मध्य जोधपुर में किया गया था। चलिए देखते हैं हमारा आज का आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस यानी नेशनल टूरिज्म डे मनाया जाता है। वर्ष 2021 की नेशनल टूरिज्म डे की थीम है देखो अपना देश। भारत में पर्यटन के रूप में सांस्कृतिक, प्राकृतिक, शैक्षिक, विरासत से जुड़ी हुई, व्यावसायिक तथा खेल से संबंधित सभी प्रकार की गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया जाता है। चलिए देखते हैं हमारा आज का नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद ने 40 व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक से सम्मानित किया, जिसमें एक व्यक्ति को सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, आठ व्यक्तियों को उत्तम जीवन रक्षा पदक तथा 31 व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक से सम्मानित किया गया है। बात की जाए सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक की, तो सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक केरल के मोहम्मद मोहसिन को मरणोपरांत प्रदान किया गया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अंतिम प्रश्न। आज का दसवां प्रश्न है, हर साल किस तारीख को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाए जाने की शुरुआत चुनाव आयोग द्वारा वर्ष 2011 में की गई थी। वर्ष 2021 में भारत अपना ग्यारहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मना रहा है।
वर्ष 2021 की राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम है हमारे मतदाताओं को सशक्त, सतर्क, सुरक्षित व सूचित करना। जनवरी 2021 का क्वेश्चन ऑफ द डे है, पन्ना टाइगर रिजर्व निम्नलिखित में से किस राज्य में है? बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर ओडिशा। इसके अलावा सेशन ऑफ द डे का क्वेश्चन है, वासुकी नाग भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी है जिसे पांच इंजनों द्वारा खींचा जाता है। इस पांच इंजनों के कार्य करने की तकनीक को किस कंपनी ने विकसित किया है? दोनों प्रश्नों के जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताने हैं।